नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Pankaj bhatia. आप मुझे देख रहे हैं मेरे YouTube channel ThePerfumeDoctor पर। थंबनेल आप लोग ऑलरेडी देख चुके हैं। आज का जो हमारा रिव्यू होने वाला है वो होने वाला है बहुत ही अमेजिंग perfume जिसका नाम है Dolce n Gabbana Light Blue, D N G Light Blue, या आप इसे Dolce n Gabbana Light Blue के नाम से भी जान सकते हैं। वीडियो की शुरुआत करने से पहले वही छोटी वाली रिक्वेस्ट आप लोगों से कि चैनल को प्लीज़ लाइक, Subscribe और शेयर कर लीजिए, इससे हम लोगों को मोटिवेशन मिलती है। Let's start. Welcome back friends, आइए शुरू करते हैं review D N G Light Blue का। सबसे पहले यार हम लोग बॉटल और उसकी पैकेजिंग के बारे में बात करते हैं। जैसे आपको आ, ये आपको लाइट ब्लू या ग्रेइश कलर का नज़र आ रहा होगा, इसका जो एक्चुअल कलर है अगर आप ट्यूबलाइट की लाइट के अंदर के नीचे, रोशनी के नीचे अगर इसको देखेंगे तो ये आ, आप बोल सकते हैं एक डार्कर ग्रे का, नॉट टू डार्क, मतलब मीडियम जो मीडियम डार्क जो ग्रे है, it is not light grey, it is not dark grey, somewhere in between it is. तो उसका ये शेड है, आ, आप देख सकते हैं 200 सौ एम एल की बॉटल है और बाहर लिखा हुआ है pour homme eau de toilette 200 M L, ये आप देख सकते हैं। ठीक है, थोड़ा रिफ्लेक्शन के कारण कम नज़र आ रहा होगा आपको। पीछे वही वाली इंफॉर्मेशन है कि क्या है क्या नहीं है और कंपनी का एड्रेस दिया हुआ है, नीचे क्यू आर कोड, ढक्कन बना हुआ है, रिसाइकलेबल है बॉटल और इन्फ्लेमेबल है और 36 महीने तक आप इसको यूज़ कर सकते हैं। Q R code, Q R code नहीं, जे स्कैनिंग जो होता है, बार कोड स्कैनर दिया हुआ है नीचे और ऊपर D A, D N G की, डी, डी एन जी की ऐसा ब्रांडिंग है। और आपको मैं एक चीज़ और बता दूं यार, आप जब लेने के लिए जाएं, इस पर दो वेरिएंट आते हैं, इसका एक फ्लैंकर भी आता है। तो आ, एक ये है D N G Light Blue और उसके साथ एक ये आता है, ये देखिए, ये this is blue colour, this is grey colour. आप शॉप में जाकर या ड्यूटी फ्री में जाकर किसी भी तरीके से कंफ्यूज ना हो जाए, क्योंकि बहुत बार कैसा क्या होता है कि यार हम अपना फेवरेट perfume शेल्फ के ऊपर देखते हैं ना, फिर हम लोग दुक्के में जाकर कुछ भी जो भी हमें मिलता है उसके नाम से हम लोग जाकर ले लेते हैं without getting into the detail. ये दोनों perfumes मैं आप लोगों को अभी बता रहा हूँ कि ये दोनों perfumes एक दूसरे से बहुत ज़्यादा जुदा है। This is D N G Light Blue and this is D N G Light Blue Eau Intense. तो आप कहीं कंफ्यूज ना हो जाए यार। तो ये दोनों perfumes का मैं रिव्यू करूंगा, फिर उसके बाद एक और वीडियो बनाऊंगा जिसमें मैं इन दोनों perfumes को कंपेयर करूंगा। तो आप लोगों के लिए फिर आपको जो भी नोट्स पसंद आए उसके हिसाब से आप अपना perfume चूज कर सकते हैं। लेकिन फिलहाल मैं कंटिन्यू कर रहा हूं D N G Light Blue से। बॉटल कैसी दिखती है, बॉटल की डिजाइनिंग कैसी है, ये देखिए आप यहाँ पर। ये मेरे लेफ्ट साइड पे, मे बी आप जब स्क्रीन पर देखें तो आपको राइट साइड पे दिखाई दे, but this is my left side. तो लेफ्ट साइड पर आप ये देख सकते हैं, ये हेजी बॉटल है थोड़ी सी, आ, जैसे सी के वन की बॉटल थोड़ी सी हेजी रहती है, उसी तरीके की ये बॉटल दिखती है। It is transparent, you can see the juice inside it. लेकिन आप बॉटल के एक तरफ से अगर आप ऐसा आंख के आगे रखेंगे तो उसके दूसरी साइड पर आप नहीं देख पाएंगे। इस बॉटल का जो ढक्कन है वो लाइट ब्लू कलर का रहता है।
तो उस चीज़ का आप खास ध्यान रखिएगा। कभी भी आप इसका टेस्टर लें या आप इसकी खुली हुई बॉटल लें तो ये चीज़ का आप ध्यान रखिएगा। चलिए आइए बात करते हैं इसके नोट्स के बारे में। नोट्स देखिए बड़े ही सिंपल से चार पांच नोट्स हैं इसके। वो है citrus, fresh spicy, aromatic, woody and warm spicy, that's it. बहुत ज़्यादा रायता नहीं फैलाया है बनाने वाले ने, लेकिन जितना भी है ये पांच तरीके के आप नोट्स आपको मिलेंगे। This is basically a citrus fragrance और इसमें आपको this is fresh spices, this is aromatic. Aromatic मैंने आप लोगों को बताया है कि ग्रीन कलर का uh, जो ग्रीनिश नोट होता है, uh, उसको अभी मैं कैसे एक्सप्लेन करूँ ये मुझे समझ में नहीं आ रहा। ग्रीन कलर का नोट होता जो आपको जो बाग बगीचे के अंदर जो स्मेल आती है वो दैट इज़ ग्रीन स्मेल, थोड़ी सी एरोमेटिक भी होती है वो स्मेल। फिर उसके बाद वुडी है और वार्म स्पाइसी है। आप जब इस तरीके से स्मेल करने जाएंगे ना डायरेक्ट तो आपको नहीं समझ में आएगा। वुडी का एक नोट ऐसा होता है कि अगर वो टॉप नोट हो अगर वुडी का तो आपको एकदम से समझ में आ जाएगा, because would का जो नोट होता है वो बहुत ज़्यादा लाउड होता है, बहुत ज़्यादा जंगल की वुड की जो स्मेल होती है वो बहुत ज़्यादा लाउड होती है, तो आपको वो इमीडिएटली समझ में आ जाएगा। लेकिन इसमें जो आप जो हिरार्की बोलते हैं, जो नोट्स की जो हिरार्की है, उसमें आपको काफ़ी नीचे दिख रहा है ये वाला नोट, तो उससे आपको आ, मतलब आपको अगर एज ए लेमैन आपको नहीं समझ में आएगा कि ये वुडी है या नहीं है। ठीक है, अभी इसके आगे की मैं बात करता हूँ। फ्रेग्रेंटिका पे दिखा हुआ है light blue pour homme by Dolce and Gabbana is a citrus aromatic fragrance for men. Citrus fragrance, ये सिट्रस fragrance है, तो हाई हीट में कभी भी गर्मियों के मौसम में ये आपको बहुत ज़्यादा सूट करेगी। आप कभी भी सर्दी का सोचकर यार इस perfume को मत लीजिएगा लाइट ब्लू। लेकिन इसका जो सही टाइम में लेने का वो सर्दियों का ही मौसम है, क्योंकि सर्दियों के अंदर ये perfume आपको थोड़ा सा कम रेट में मिलेगा, क्योंकि ये डिमांड में कम रहता है सर्दियों के अंदर। गर्मियों के अंदर इसकी डिमांड बढ़ जाती है। जैसे आपको पता होगा नॉर्थ इंडिया में बोलते हैं कि भैया अगर घर के अंदर एसी लगवाना है तो सर्दियों के अंदर लगवाओ, गर्मियों के अंदर मत लगाओ, क्योंकि गर्मियों के अंदर एसी की डिमांड ज़्यादा होती है, प्राइसेस बढ़े हुए होते हैं, right. Light Blue Pour Homme by Dolce & Gabbana is a citrus aromatic fragrance for men. Light uh, Blue Pour Homme was launched in 2007, मतलब आज से 15 साल पहले ये perfume लॉन्च हुआ था। Top notes are grapefruit, bergamot, Sicilian mandarin, ये सब के सब ये एक संतरे की श्रेणी में आते हैं। Juniper, middle notes are pepper, rosemary, Brazilian rosewood, base notes are musk, incense and oak moss. बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज, this perfume is the winner of award Fifi award fragrance of the year men's Lux 2008। देखिए जितने भी अवार्डेड जो fragrances होते हैं ना, आप ये समझ लीजिए बात एक सीधी सीधी कि उनके बहुत ज़्यादा क्लोन्स बनेंगे, उनको बहुत ज़्यादा कॉपी किया जाएगा, इधर उधर सब जगह उनकी बहुत ज़्यादा कॉपीज़ बनेंगी। लेकिन सैडली मैंने बहुत ज़्यादा कॉपीज़ नहीं देखी हैं लाइट ब्लू EDT version की। Maybe I I do not know कि इसका क्या रीज़न है, क्या नहीं, क्या रीज़न नहीं है।
लेकिन मैंने इसके बहुत ज़्यादा कॉपीज़ नहीं देखी हैं। अब मैं आपको एक बताने की हल्का से कोशिश करता हूँ कि यार ये perfume किस किस perfume को रिजेंबल करता है। ये perfume रिजेंबल करता है मॉ ब्लॉन्क लेजेंड स्पिरिट को। ये perfume रिजेंबल करता है इन्विक्टस एक्वा 2016 का जो बैच था उसको। और सिट्रस में मैं अगर बोलूँ कि ये इज़े के ल्यू डिजी को जो क्लासिक, जिसको क्लासिक भी बोला जाता है, which was launched in ninety nineties के अंदर जो लॉन्च हुआ था, तो ये इसके नोट्स उससे भी हल्के फुल्के मिलते हैं, बहुत कम मिलते हैं, क्योंकि ये वाला जो fragrance है ये थोड़ा सा स्वीटर साइड पर है। और जो आ, अपना इज़े मियाके का जो क्लासिक जो वर्जन बॉटल है, जो कि हेजी बॉटल दिखती है, आप इधर देख सकते हैं वो वाली बॉटल, तो वो थोड़ा सा वो दैट is absolutely वो बाप है सभी सिट्रस perfumes का। तो ये वाला perfume बाप नहीं है सभी सिट्रस perfume का, लेकिन इसके अंदर थोड़ा थोड़ा सब कुछ मिक्स किया गया है। अभी मैं आपको बताता हूँ कि ये perfume जब मैंने स्मेल किया था तो मुझे किस तरह की स्मेल आई थी। Perfume सिट्रस है, डेफिनेटली it is citrus है। इसके अंदर बहुत सारे यार लोग बोलते हैं कि मुझे वुडी perfume नहीं चाहिए, ये नहीं चाहिए, वो नहीं चाहिए। तो इसके अंदर मैंने जब स्मेल किया था तो मुझे वुडी नोट उतना ज़्यादा नहीं देखने को मिला था, क्योंकि वुडी नोट जो होता है ना यार, वो perfume को थोड़ा सा कड़वाहट की ओर ले जाता है, you know. तो कड़वाहट होती है ना जिस perfume में, वो perfume ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग हो जाता है। लेकिन ये वाला जो perfume है इसके अंदर this is citrus, this is green, थोड़ा सा ग्रीन का आपको टिंच मिलेगा, थोड़ा सा अरोमा मिल, एरोमेटिक का मिलेगा। वार्म स्पाइसी भी उतना ज़्यादा आपको नहीं मिलेगा कि आप सोचें कि भाई कि ये कि मैं स्पाइसी perfumes नहीं यूज़ करता, और तो अगर आप तो आप इस perfume को आप ले सकते हैं, इसमें स्पाइसी नोट आपको उतना ज़्यादा नहीं मिलेगा। And if in any case अगर आप वार्म स्पाइसी को देखकर फ्रेग्रेंटिका पर इस perfume को ख़रीदने के लिए जा रहे हैं तो आप इस perfume को बिल्कुल भी मत खरीदेगा। If you want to buy something warm spicy अगर आप लेना चाहते हैं तो आप ह्यूगो बॉस का जस्ट डिफरेंट ले सकते हैं, या फिर मर्सिडीज बेंस का इंटेंस मैन ले सकते हैं। ये वो perfumes हैं which are high on warm spicy, या बुल्गेरी का आप मैन इन ब्लैक भी ले सकते हैं अगर आप बजट अगर आपके पास अच्छा है तो। uh, इसकी जो स्मेल है that is citrusy sweet, citrusy sweet आप ये समझ लीजिए इस तरह का perfume है। जहां तक इसकी लॉन्जिविटी की बात है यार, इसकी लॉन्जिविटी आपको मिलेगी पाँच घंटे के आसपास आपकी मिल जाएगी इसकी लॉन्जिविटी, क्योंकि क्या होता है यार, गर्मियाँ होती हैं ना, तो उसके अंदर हमारा perfume बहुत जल्दी इवेपोरेट हो जाता है, बहुत जल्दी उड़ता है। और साथ में हाई हीट के जितने भी perfumes होते हैं, अगर वो कड़वे ना हो, थोड़े से स्वीटर साइड पे हों, तो उनकी लॉन्जिविटी आपको कम मिलेगी। अभी इसकी खुशबू की जो बात है, इसमें आपको अगर जो जो मीठे perfumes होते हैं, जैसे ये जो perfume है ये थोड़ा सा कड़वी साइड पर आ जाता है, ये थोड़ा सा मीठी साइड पर है। मतलब मैं आपको एक लेमैन की लैंग्वेज में समझाने की कोशिश कर रहा हूँ यार कि आपको जितने भी मीठे perfume मिलेंगे थोड़ा सा स्वीटर साइड पे मिलेंगे, वो perfumes की लॉन्जिविटी थोड़ी सी कम रहेगी, लेकिन उसका fragrance ऐसा होगा कि आप कि आपकी जो perfume की जो खुशबू है वो आपकी बॉडी के साथ कनेक्ट होकर बहुत ही डिफरेंट स्मेल करेगी, बहुत ही बढ़िया स्मेल करेगी। It won't smell like any other perfume. मतलब आप लगा लीजिए कि उसके बहुत सारा, ये एक ऐसी ये एक ऐसी ब्रैकेट है जिसके अंदर बहुत सारी कंपनीज जाने से डरती हैं, इसलिए बिकॉज ये वाली ब्रैकेट में आपको लॉन्जिविटी के जो इश्यूज हैं वो रहते ही हैं। जहाँ पर ये वाला perfume आपको आठ घंटे टिकेगा, वहीं आपको ये वाला perfume पाँच पाँच घंटे टिकेगा, because it is a sweeter perfume and also this is an EDT version. लेकिन आप दोनों में कंफ्यूज मत हो जाना कि यार ये पाँच घंटे वाला नहीं चाहिए, मेरे को आठ घंटे वाला चाहिए तो मैं ये लेकर जाता हूँ। वो बेवकूफ़ी कभी मत कीजिएगा। सबसे पहले आप perfume को स्मेल कीजिए, उसके बाद ही आप इसको खरीदिएगा। तो ये हो गया, ये बता दिया मैंने आपको कि ये किस तरीके के आप उसमें आ, किस तरीके की इसकी स्मेल है। अभी चलिए बात करते हैं कि आप इस perfume को कहाँ कहाँ लगा कर जा सकते हैं। दोस्त, आप इसको ऑफिस में लगा कर जा सकते हैं, आप इसको पार्टीज़ के अंदर यूज़ कर सकते हैं, आप इसको कैजुअली किसी भी ओकेजन के ऊपर यूज़ कर सकते हैं। अगर आप अगर आप इसको डिस्कोथीक में जाकर लगा के जा रहे हैं रात को, तो ये perfume गायब हो जाएगा। ये perfume उस पर्पस के लिए नहीं बना है, क्योंकि डिस्कोथीक जो होती है वो एक हाई हीट प्लेस है, वहाँ पर आप नाचेंगे बहुत ज़्यादा पसीना आएगा आपको और ये perfume बहुत जल्दी आपका उड़ जाएगा। तो ये वाला perfume उस पर्पस के लिए नहीं है। हाँ, अगर आप गोवा घूमने के लिए जा रहे हैं और आप एक आप एक रिलैक्स्ड मोड में चल रहे हैं और आपका, आप बोल लीजिए कि आप बीच पर घूम रहे हैं जहाँ पर आपकी शर्ट शर्ट के चार से पांच बटन ऊपर के खुले हुए हैं, वो जो लोकेशन है ना यार, वो जो सेटिंग है वो इस perfume के लिए ही बनी हुई है। That is the perfect thing for this particular perfume. तो आप इसको डेट नाइट पर लगा के जा सकते हैं, आप इसको uh, अपनी uh, जो कैजुअल रॉन्देवूज हैं उस पर लगा कर जा सकते हैं। This is really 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 good and worth the price that you pay for this. ये सस्ता perfume नहीं है, लेकिन ये जितने का भी आपको मिलेगा, ये मेरे पास 200 ml की बॉटल है and it is in the range of five to six thousand with taxes and all, but this is a very good perfume और इसका एक एक M L is worth the price. Okay, so दोस्तों यही तक था Dolce n Gabbana light blue का रिव्यू। आपसे मैं मिलता हूं अगले वीडियो में, जहां पर हम लोग बात करेंगे Dolce and Gabbana light blue और इंटेंस के बारे में। Right, take care, bye, see you then.